Collection Tag में आज हम बात करेंगे bollywood के सुपरस्टार ajay devgan की फिल्म Drishyam 2 और ritesh deshmukh की फिल्म वेद के Box Office Collection के बारे में, और आपको बताएंगे कौन सी फिल्म ने मारी आज box office पर बाजी और कौन सी इंडस्ट्री बनी इंडिया की सबसे बड़ी मूवीज इंडस्ट्री, bollywood इंडस्ट्री या मराठी इंडस्ट्री। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले बात कर लेते हैं ajay devgan की फिल्म Drishyam 2 के बारे में। आपको बता दें Drishyam 2 फिल्म का बजट जहां 50 करोड़ रुपए था, वहीं फिल्म को box office पर काफी अच्छी स्क्रीन पर रिलीज किया गया और पब्लिक और क्रिटिक्स के मिले 4 स्टार रिव्यू की बदौलत फिल्म अपने पहले दिन box office पर रिलीज होते ही 15 करोड़ 38 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग करने में कामयाब रही, जिस वजह से फिल्म का पहले हफ्ते का Box Office Collection भी काफी अच्छा रहा। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते box office पर 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा आसानी से पार करते हुए 104 करोड़ 66 लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज आज 52 दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म आज भी काफी अच्छी ग्रोथ पाते हुए 61 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का 52 दिनों का total Hindi box office collection 237 crore 77 lakh रुपए हो जाएगा। लेकिन film world wide box office पर काफी बड़ा धमाका करते हुए 404 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई कर लेगी। और अगर इस फिल्म से ritesh deshmukh की मराठी फिल्म वेद का कंपेयर करें तो वेद फिल्म का बजट जहां 15 करोड़ रुपए था, वहीं फिल्म को box office पर मराठी में काफी अच्छी स्क्रीन मिली। लेकिन इसके बावजूद फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छा रिव्यू मिलने की वजह से फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर रिलीज होते ही 2 करोड़ 25 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन काफी जबरदस्त रहा। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते अपने 15 करोड़ रुपए के बजट को आसानी से रिकवर करते हुए 20 करोड़ 59 लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज 9 दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक वेद फिल्म अपने 9वें दिन यानी आज box office पर फिर से थोड़ी सी ग्रोथ पाते हुए 2 करोड़ 82 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का 9 दिनों का टोटल Box Office Collection 24 करोड़ 3 लाख रुपए हो जाएगा। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो ritesh deshmukh की मराठी फिल्म वेद मारेगी box office पर बाजी, जिस वजह से ritesh deshmukh बनेंगे box office के सबसे बड़े किंग और मराठी फिल्म वेद बनेगी box office इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी ajay devgan की फिल्म Drishyam 2। लेकिन अगर आपने इन दोनों फिल्मों को देखा है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे Box office इंडिया की 2023 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप, मराठी फिल्म वेद को या फिर ajay devgan की फिल्म Drishyam 2 को? आपकी राय में नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और ऐसा तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।